हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंडिया वर्सेस नमीबिया के बीच जो वर्ल्ड कप का अगला मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीमों के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और जानेंगे यहाँ से कौन से प्लेयर आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों इस मुकाबले में क्रेडिट को लेकर तो आपको प्रॉब्लम आ रही होगी जब विराट कोहली को आप अपनी टीम में ले रहे होंगे, और दोस्तों उससे भी ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही है यहाँ पर प्लेयर को सिलेक्ट करने में, क्योंकि वही बात करें इंडिया की टीम की तरफ से बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस अभी लास्ट के दो मैचेस में हुआ है, और वही नमीबिया दोस्तों बहुत ही खराब फॉर्म में है। तो यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की पूरी बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन देखेंगे ही और जानेंगे कौन से प्लेयर आप लोग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों अब इंडिया क्वालिफाई नहीं करने पाएगी, लेकिन फिर भी ये मुकाबला आप लोग के लिए जैकपॉट होने वाला है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एनालिसिस के ऊपर। तो बयालीसवां मुकाबला है दोस्तों वर्ल्ड कप का, और गौर कीजिएगा यह मुकाबला दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पर खेला जाएगा। तो ग्राउंड की बात कर ले तो दोस्तों ग्राउंड यहाँ का बहुत ही बड़ा है और यहाँ पर आपको कम ही छक्के देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको यहाँ पर अच्छा खासा स्कोर देखने को मिल जाएगा। तो इस ग्राउंड के पिच रिपोर्ट डिस्कस करने से पहले बात कर लेते हैं गिवअवे के बारे में। तो दो, दोस्तों जो भी अभी तक पाँच कमेंट किए होंगे सभी लोगों को अभी प्राइस मतलब गिवअवे को विनर बन चुके हैं। तो अगर आप लोग अभी तक नहीं जीतने पाए हैं तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं, आगे के भी वीडियो में मैं गिवअवे रखूंगा। तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा दोस्तों जो लोग पहली बार आए हैं, और आगे भी आप लोग के लिए गिवअवे है इस वीडियो में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात तो दोस्तों Telegram चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहीं पर आपको बिल्कुल फ्री में स्मॉल लीग और साथ ही में ग्रैंड लीग की टीम मिलेगी टॉस के बाद। अब उसके बाद बात कर लेते हैं इस ग्राउंड के पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं जो लास्ट के तेईस मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले गए हैं उसमें से जो टीम पहले बैटिंग की है केवल पाँच ही बार जीतने पाई है, और जो टीम चेस की है दोस्तों केवल अट्ठारह बार मतलब अट्ठारह बार जीत चुकी है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अभी तक वर्ल्ड कप में जितने भी मुकाबले दोस्तों इस ग्राउंड पर खेले गए हैं केवल एक मुकाबला का छोड़ दिया जाए तो दोस्तों बाकी सारे मुकाबले जो वही टीम जीती है जो टीम चेस की है। तो यहाँ पर जो भी टीम मतलब टॉस जीतेगी पहले यहाँ पर बॉलिंग करने का निर्णय लेगी। उसके बाद बात कर लेते हैं पेस वर्सेस स्पिन की। तो दोस्तों यहाँ पर स्पिन बॉलर को बहुत ज़्यादा मदद मिलती है, बाकी सारे ग्राउंड से कंपेयर किया जाए तो फास्ट बॉलर को मिला है एक सौ बावन विकेट और स्पिन बॉलर को सत्तर विकेट। लेकिन दोस्तों जो रिसेंट के यहाँ पर छः वर्ल्ड कप के मुकाबले खेले गए हैं उसमें से देखिएगा तो दोस्तों छब्बीस मतलब छत्तीस विकेट मिला है फास्ट बॉलर को और सत्ताईस विकेट मिला है दोस्तों स्पिन बॉलर को। तो स्पिन बॉलर को भी दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छा मदद मिलता है, और खास करके दोस्तों इंडिया के स्पिन बॉलर रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन को आपको अपनी टीम में रखना है, वो आप लोग के लिए ट्रम्प प्लेयर साबित होंगे और ग्रैंड लीग के लिए खास करके वरुण चक्रवर्ती। अब उसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर स्कोर की। तो 200 प्लस यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर गया है। एवरेज स्कोर की बात करें तो अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करेगी तो दोस्तों आपको अच्छा खासा स्कोर देखने को मिलेगा, और अगर पहले नमीबिया बैटिंग करेगी तो आपको 110 या 100 के आसपास स्कोर फिर देखने को मिलेगा। लोएस्ट स्कोर की बात करें वेस्ट इंडीज़ ने यहाँ पर पचपन रन बनाया था। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर स्कोर मतलब स्कोरिंग पैटर्न को लेकर तो 150 के नीचे बहुत बड़ा स्कोर बना है, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करेगी तो आपको ज़रा भी स्कोर देखने को मिल सकता है। और स्कोर बिटवीन 150 और 70 के बीच में आठ बार, 170 और 90 के बीच में तीन बार और 190 प्लस अभी तक एक ही बार स्कोर किया है। और ये सारी टीम दोस्तों अभी तक इस ग्राउंड पर जीत दर्ज की है और देख सकते हैं कि केवल एक मुकाबला न्यूजीलैंड को छोड़ाकर बाकी सारी टीम दोस्तों यहाँ पर देखिएगा तो दोस्तों चेस करते हुए जीती है। और पिछला मुकाबला इसी ग्राउंड पर इंडिया आठ विकेट से हरा कर आ रही है स्कॉटलैंड को। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर दोनों टीम्स की रिसेंट के चार मैचेस की परफॉर्मेंस को लेकर। तो यहाँ पर इंडिया की बात करें तो वर्ल्ड कप में अभी तक चार मुकाबला खेली है, जिसमें से स्टार्टिंग का दो मुकाबला हार गई थी इस तो और दोस्तों अभी लास्ट का दो मुकाबला जीत कर आ रही है। तो और चार मैचेस से दोस्तों दो मुकाबला जीती है। और वहीं स्कॉटलैंड की बात करें तो लगातार तीन मुकाबले हार कर आ रही है और वर्ल्ड कप में चार मैचेस में से एक मैच जीती है। बहुत ही कमजोर टीम है कंपेयर किया जाए इंडिया से तो। और दोनों टीमों के बीच दोस्तों अभी तक एक भी टी ट्वेंटी के मुकाबले नहीं खेले गए हेड टू हेड में। तो यहाँ पर हम लोग हेड टू हेड के कोई भी स्टेट्स डिस्कस नहीं करेंगे, हम लोग यहाँ पर करंट स्टेट्स डिस्कस करेंगे पूरे प्लेयर्स को। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर इंडिया टीम की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि दोस्तों इंडिया की टीम की तरफ से वरुण चक्रवर्ती और शार्दुल ठाकुर और भुवनेश्वर कुमार, इन तीनों में से दोस्तों कोई भी आपको एक खेलते हुए दिखेगा। क्योंकि बात करें वरुण चक्रवर्ती तो दोस्तों पिछले मैच में बॉलिंग तो अच्छा किए थे लेकिन फिर भी इनको विकेट नहीं मिला था, तो हो सके दोस्तों टीम इन्हीं को खिलाए, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि अब इंडिया क्वालिफाई तो करने नहीं पाएगी, तो हो सके जहाँ पर चेंजेस भी देखने को मिल जाए और ईशान किशन भी आपको खेलते हुए भी हो सके दोस्तों देख सकते हैं। तो यहाँ पर कन्फर्म न्यूज़ नहीं है और हो, हो सकता है दोस्तों यही प्लेइंग इलेवन के साथ भी जा सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर बदलाव तो होने को मतलब ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया मतलब अभी मतलब तो क्वालिफाई करना तो अब मतलब नामुमकिन जैसा हो गया है। लेकिन अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर इंडिया टीम की सारे प्लेयर्स की करंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर दूसरे गिवअवे के बारे में। तो सिंपल सा सवाल मैं पूछूंगा कि कौन सा बैट्समैन और कौन सा ऑलराउंडर और कौन सा बॉलर दोस्तों सबसे ज़्यादा पॉइंट्स देगा। और जो पिछला मुकाबला इंडिया का हुआ था दोस्तों बहुत सारे लोगों ने गिवअवे का विनर किया था, तो उनको सबसे पहले मैं बधाई देना चाहता हूँ, मतलब गिवअवे के विनर्स बने थे। अब दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं, अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करती है तो विराट कोहली आप लोग के लिए मस्ट पिक रहेंगे, इनको आपको लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों केएल राहुल और रोहित शर्मा मान लीजिए दोस्तों दस दस ओवर तक भी टिके रहेंगे तो फिर विराट कोहली आएंगे बैटिंग करने। तो दोस्तों अगर आप विराट कोहली को अपने टीम में ले रहे होंगे तो बहुत ज़्यादा क्रेडिट को लेकर प्रॉब्लम आ रही होगी। तो यहाँ पर आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए केएल राहुल और रोहित शर्मा आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे ही, चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे चाहे बाद में बैटिंग करे। और अभी दोस्तों बहुत ही शानदार फॉर्म में भी चल रहे हैं दोनों के दोनों ओपनर्स। और वहीं विराट कोहली की बात करें तो अगर इंडिया टीम चेज करेगी तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों मैंने इंडिया और स्कॉटलैंड वाले मुकाबले में बताया था कि अगर इंडिया मतलब टीम पहले मतलब बैटिंग चेस करती है तो दोस्तों ज़्यादा का टारगेट फिर नहीं रहेगा, तो आपको 100 या 110 के आसपास टारगेट देखने को मिलेगा, तो जो कि दोस्तों केएल राहुल और रोहित शर्मा ईजिली चेस मतलब ईजिली चेस कर लेंगे, नहीं तो दोस्तों बीस तीस रन बचा रहेगा तो दोस्तों विराट कोहली आकर बना भी देंगे। तो यहाँ से दोस्तों विराट कोहली अगर पहले बैटिंग करती है इंडिया टीम तो बेस्ट रहेंगे और सूर्य कुमार यादव फिर ग्रैंड लीग के लिए आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे। और वहीं बात करें Rishabh Pant wicket keeper section में है, पिछले मैच में बैटिंग करने का मौका नहीं मिला था, क्योंकि आपको पता है नमीबिया और स्कॉटलैंड दोस्तों ये सारी टीमें कमजोर हैं, तो दोस्तों स्टार्टिंग के टॉप ऑर्डर ही आपको ज़्यादा लेकर चला है इंडिया टीम की तरफ से।
और वही बात कर लें तो दोस्तों यहाँ से जडेजा आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे। और बॉलिंग सेक्शन से बात कर लें तो दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से मैं यही बोलना चाहूँगा कि दोस्तों जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी और रविचंद्रन अश्विन और यहाँ से जडेजा और यहाँ से वरुण चक्रवर्ती, जो यहाँ पर मैंने पांच छह बॉलर बताया, इसमें से दोस्तों अगर इंडिया टीम पहले बॉलिंग कराती है तो दोस्तों पांचों को पांचों को आप रख सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पाँच में से तो मिनिमम आपको चार को रखना ही चाहिए, क्योंकि आप यहाँ से अगर इंडिया टीम दोस्तों पहले बॉलिंग कराती है तो दोस्तों यहाँ पर आप चार मतलब चार बॉलर और दोस्तों सॉरी दोस्तों पाँच बॉलर और दोस्तों दो मतलब बैट्समैन को ले सकते हैं। और अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करती है तो दोस्तों यहाँ पर तीन बैट्समैन और चार ऑलराउंडर को मिलाकर बॉलर के साथ जा सकते हैं। तो जसप्रीत बुमराह अच्छे फॉर्म में है, पांच विकेट ले चुके हैं लास्ट के चार वर्ल्ड कप के मैचेस में। मोहम्मद शमी की बात करें दोस्तों छह विकेट ले चुके हैं लास्ट के यहाँ पर चार वर्ल्ड कप मैच में। और रविचंद्रन अश्विन की बात करें तो तीन विकेट लिए हैं। और जो इधर का दोस्तों ये जो मैंने लिखा हुआ है ये दोस्तों वार्म अप मैचेस का रिकॉर्ड है, जो कि इधर आप लोग देख रहे होंगे। तो इधर दोस्तों दो मैचेस वार्म अप का है, बाकी सारे इधर वर्ल्ड कप के मैचेस के रिकॉर्ड हैं। तो और जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, रविचंद्रन अश्विन को तो आपको कंपलसरी लेना है। और ऑलराउंडर सेक्शन से रविंद्र जडेजा, और आप चाहें तो वरुण चक्रवर्ती को ड्रॉप भी कर सकते हैं, लेकिन तो मैं बोलूंगा नहीं क्योंकि पिछले मैच में अच्छे बॉलिंग किए तो भले इनको विकेट ना मिला हो। अब उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं नमीबिया की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो इधर से बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा है। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों यहाँ पर कुछ आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आगे क्या स्टैट डिस्कस करने से पहले बात कर लेते हैं बहुत ही शानदार एप्लीकेशन माई इलेवन सर्कल के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है कि अब तो इंडिया क्वालिफाई करने नहीं पाएगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप लोग के पास बहुत ही अच्छा चांस है इंडिया के मुकाबले में। दोस्तों अगर इंडिया टीम जीतेगी तो आपको यहाँ पर दोगुना प्राइस देखने को मिलेगा, जो कि दोस्तों हंड्रेड परसेंट चांस है कि दोस्तों नमीबिया तो जीतने वाली नहीं है। तो यहाँ पर आप लोग खेल कर दोगुना मुनाफा कर सकते हैं, मतलब आप एक हज़ार रुपये जीतेगा तो दोस्तों आपको दो हज़ार रुपये मिलेगा। और मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, अगर आप लोग हमारे लिंक से ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पर आपको पंद्रह सौ रुपये का बोनस देखने को मिलेगा, जो कि मुझे जहाँ तक लगता नहीं है कि और कहीं पर आपको देखने को भी मिलेगा। और उससे भी सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर यह कि जैसे आप यहाँ पर अपना पहला डिपॉजिट कीजिएगा तो दोस्तों ट्वेंटी परसेंट का आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा कैश मिलेगा, मतलब एक हज़ार डिपॉजिट कीजिएगा तो दो सौ एक्स्ट्रा। और यहाँ पर आप लोग चैंपियन के साथ खेल सकते हैं और इस मतलब मतलब इधर जीतिएगा तो दोस्तों और भी एक्स्ट्रा प्राइस देखने को मिलेगा। तो जल्द से जल्द दोस्तों टीम बनाइए। सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर एक क्रेडिट को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस गेम में वित्त जोखिम शामिल है और इसकी लत लग सकती है, तो कृपया अपने जिम्मेदारी और अपने रिस्क पर खेलें। तो दोस्तों उसके बाद हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं नमीबिया की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो जैसा कि मैं आपको बता दूं कि नमीबिया की बैटिंग ऑर्डर अभी कोई कंफर्म नहीं है। एस बराट तो दो मैच से ओपनिंग कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों सी विलियम्स को पिछले मैच में बैटिंग करने नीचे भेजा गया था और जेड ग्रीन की बात करें जो कि नीचे कर रहे थे बैटिंग करने, इनको ऊपर भेजा गया था। दोस्तों बैटिंग ऑर्डर भी कोई कन्फर्म नहीं है। और वहीं यहाँ से बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ से जे फ्लाइलिंग आपको खेलते हुए दिख सकते हैं इस मुकाबले में। और उधर से बात करें तो दोस्तों यहाँ से सिकोंग मतलब सिकोंगो ये भी खेलते हुए दिख सकते हैं। तो बॉलिंग सेक्शन में दो बदलाव हो सकते हैं, बाकी जो प्लेइंग इलेवन रहने वाली है सेम। अब उसके बाद बात कर लेते हैं इनके सारे प्लेयर्स की करंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो यहाँ पर ब्राड जो कि लास्ट के दो मैच में अच्छे फॉर्म में दिखे हैं, लेकिन फिर भी इनको केवल बारह परसेंट लोग ले रहे हैं। तो ये आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए मस्ट पिक रहेंगे। अगर आप दोस्तों यहाँ से ब्राड को लेना चाहते हैं तो लास्ट के दो मैच में दोस्तों उनतीस रन और इक्कीस रन बनाए हैं। तो मैं आपको प्रीफर करूंगा कि यहाँ से नमीबिया की तरफ से आपको केवल चार ही प्लेयर को लेना है। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो दोस्तों पांच प्लेयर को फिर भी ले सकते हैं। तो एस ब्राड आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए मस्ट पिक रहेंगे और स्मॉल लीग में आप चाहें तो इनको भी ले सकते हैं। और वहीं बात करें एम वैन लिंगी की लिंगेन की, तो दोस्तों ये लास्ट मैच में पच्चीस रन बनाए थे तो और ये एस बराट के साथ ओपनिंग करते हैं। तो इन दोनों को दोस्तों ऐसा मतलब बहुत ज़्यादा लोग इग्नोर कर रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं कि दोस्तों बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है, लेकिन दोनों को दोनों आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए मस्ट पिक साबित होंगे। और वहीं से बात कर ले दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग, तो दोस्तों यहाँ पर बात करें जी रासमस की लेकर, तो दोस्तों ये बैटिंग करने आते हैं फर्स्ट डाउन और डेथ में बॉलिंग भी करते हैं। तो ये आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, भले ही अभी अच्छे फॉर्म में ना चल रहे हो लेकिन बॉलिंग से अभी अच्छा खासा लास्ट मैच में दोस्तों विकेट लिए थे, तो ये आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। जेड ग्रीन की बात करें तो यहाँ से मैं आपको बता दूँ कि ये जो मैंने बैटिंग ऑर्डर लिखा है ये दोस्तों लास्ट के मैच के बैटिंग ऑर्डर है, तो इसे आप लोग स्क्रीन ले सकते हैं, टीम बनाने में आपको आसानी होगी। तो जेड ग्रीन दोस्तों पिछले मतलब मैचेस में अच्छा मतलब बैटिंग करने नहीं आ रहे थे मतलब ओपनिंग, लेकिन पिछले सॉरी दोस्तों यहाँ पर जेड ग्रीन मैं यही बोलना चाहूँगा कि पिछला मैच को छोड़कर देखा जाए तो जेड ग्रीन का बैटिंग ऑर्डर सातवें आठवें डाउन था, लेकिन पिछले मैच में दोस्तों सेकंड डाउन आए थे, आए थे बैटिंग करने, तो आप इनको ले सकते हैं, आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। डीवाइस की बात करें तो स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, ऑलराउंडर सेक्शन से हैं। जे स्मिथ की बात करें तो ग्रैंड लीग के लिए, और यहाँ से एलिटॉन की बात करें ग्रैंड लीग के लिए, सी विलियम्स की बात करें ग्रैंड लीग के लिए, और जेफ लाइलिन की बात करें तो अगर ये खेलते हैं तो आप इनको मतलब छोटी मोटी स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हैं। तो इधर से दोस्तों मैं आपको यही बोलूँगा कि ज़्यादा मतलब फोकस नहीं करना है आपको प्लेयर्स के ऊपर, वही प्लेयर्स पर मतलब वही प्लेयर्स के साथ जाना है जो कि अच्छे फॉर्म में है। यहाँ से आप डी को ले सकते हैं बैटिंग सेक्शन से, और यहाँ से दोस्तों यहाँ से ले सकते हैं जे रासमस को। तो ये दोस्तों आप लोग के लिए दो यहाँ पर मैंने बैटिंग सेक्शन से बता दिया। और वहीं बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो दोस्तों सबसे बेस्ट आप लोग ले रहेंगे ट्रम्पलमैन, क्योंकि अभी तक लास्ट के मतलब चार वर्ल्ड कप के मैचेस की बात करें तो पांच विकेट ले चुके हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बड़ी चीज़ ये बता दूँ कि दोस्तों ये सारे जो मतलब प्लेयर्स हैं ये मतलब कमजोर टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, जैसे स्कॉटलैंड हो गए, बांग्लादेश हो गए, तो दोस्तों उनके खिलाफ इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है। बड़ी टीम के खिलाफ बात करें तो दोस्तों लास्ट के दो मैच बड़ी टीम के साथ खेले हैं तो इनको विकेट नहीं मिला है, तो इनके मतलब हो सके इंडिया के खिलाफ भी विकेट ना मिले, लेकिन आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, अभी तक पांच विकेट ले चुके हैं। जेफ लाइलिंग की बात करें पिछले मैच में नहीं खेले थे लेकिन आप खेलते हैं तो आप इनको ले सकते हैं। जे जे स्मिथ की बात करें तो ऑलराउंडर सेक्शन से हैं, ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। तो इधर से मैं आपको सिंपल ये बता दूं कि आर यहाँ से ट्रम्पलमैन स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे और डी यहाँ से बॉलिंग सेक्शन से स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। तो ये दोस्तों मैंने आपको बता दिया, बाकी सारे ग्रैंड लीग के लिए। उसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर की प्लेयर्स के ऊपर, तो इंडिया टीम की तरफ से केएल राहुल और रोहित शर्मा दोनों ओपनर्स की रहेंगे और विराट कोहली की आप कैप्टन बना सकते हैं अगर दोस्तों इंडिया टीम पहले बैटिंग करती है तो। अगर इंडिया टीम चेस करती है तो विराट कोहली उतने इफेक्टिव नहीं रहेंगे। और वहीं बात करें चौथे तो जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी और रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा। तो इन मतलब सात प्लेयर का मैंने नाम लिखा है, इन सातों को तो आपको लेकर चलना है। और अगर दोस्तों यहाँ से इंडिया टीम चेस करती है तो विराट कोहली को आप ड्रॉप भी कर सकते हैं और इनकी जगह पर आप दोस्तों वरुण चक्रवर्ती को ले सकते हैं। नमीबिया की तरफ से बात करें तो ब्राड को मैंने लिखा है खास करके दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए, क्योंकि ओपनिंग करते हैं और लास्ट के दो मैच में अच्छे फॉर्म में है। डी वेस दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से, जी रासमस जो कि बैटिंग सेक्शन से है, डेथ में बॉलिंग भी करते हैं, और ट्रम्पलमैन और जेफ लाइनलिंग को मैंने लिखा, अगर ये खेलते हैं तो ठीक रहेंगे, नहीं खेलते तो आप इनको इग्नोर कर सकते हैं। तो यह तो होगी दोस्तों पूरी डिटेल एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं हम लोग टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर।
तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग की बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन देखेंगे, उसके बाद बाकी सभी टीम ग्रैंड लीग रहने वाली है। तो यहाँ पर भी दोस्तों मैं आपको दो टाइप्स की कॉम्बिनेशन बताऊंगा। सबसे पहले अगर इंडिया टीम यहाँ पर मतलब पहले बॉलिंग कराती है तो कैसे आपको टीम बनानी चाहिए, और अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करती है तो कैसी टीम आपकी रहनी चाहिए। तो टीम डिस्कस करने से पहले और दोस्तों उसके बाद फिर ग्रैंड लीग की भी टीम देखेंगे। तो टीम डिस्कस करने से पहले मैं यही बोलना चाहूँगा, अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर करके जाइएगा सब्सक्राइब, ताकि आगे चल के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलते रहे। और मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं मांगता हूँ दोस्तों, बस वीडियो को लाइक कर दिए, मेरे लिए बस इतना ही काफ़ी है। और Telegram चैनल पर दोस्तों जल्द से जल्द ऐड हो जाइए। विकेट कीपर सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर दो ऑप्शन है, जेड ग्रीन और ऋषभ पंत। तो ऋषभ पंत का दोस्तों बैटिंग आने का चांस कब है, जब दोस्तों इंडिया टीम पहले बैटिंग करेगी तो। तो जो अभी मैं आपको पहली टीम कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ दोस्तों ये रहेगी अगर इंडिया टीम पहले बॉलिंग कराएगी तो। तो यहाँ से मैं जेड ग्रीन को ले रहा हूँ, जो कि ऋषभ पंत और जेड ग्रीन का बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल सेम है, और पिछले मैच में इनको बैटिंग करने में प्रमोट भी किया गया था और हमारा क्रेडिट भी दोस्तों यहाँ पर बच जा रहा है। और वहीं बैटिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने यहाँ से के राहुल को लिया, रोहित शर्मा और यहाँ से जी मरवी रसमस को मैं ले रहा हूँ। तो यहाँ से मैं टॉप के तीन बैट्समैन को लिया हूँ। और ये जो मैं अभी टीम बता रहा हूँ, अगर इंडिया टीम पहले बॉलिंग कराती है तो ये टीम आप लोग के लिए बेस्ट रहेगी। यहाँ पर मैं विराट कोहली को फिलहाल ड्रॉप करके चल रहा हूँ और जो अगली टीम रहेगी उसमें मैं आपको बताऊंगा विराट कोहली को लेकर सबसे बेस्ट आप टीम कैसे बना सकते हैं, क्योंकि अगर आप यहाँ से विराट कोहली को लीजिएगा तो बहुत ही ज़्यादा आपको क्रेडिट मेंटेन करने में प्रॉब्लम आ रही होगी। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो मैंने रविंद्र जडेजा को लिया, डी यहाँ से को मैंने लिया है, तो डी वैस को मैंने ले रहा हूँ और रविंद्र जडेजा दो यहाँ से मैंने बेस्ट ऑलराउंडर को लिया है। और वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन से, तो बॉलिंग सेक्शन से मैंने मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, रविचंद्रन अश्विन, ये तीन बॉलर को तो मुझे लेकर चलना है। और यहाँ पर मैं चौथे बॉलर are Trumpelmann को लूंगा, क्योंकि डेथ में बॉलिंग करते हैं और हो सके दोस्तों इनको विकेट भी मिल जाए। और वहीं उसके बाद बात कर ले दोस्तों यहाँ से मैं वरुण चक्रवर्ती को लूंगा, नहीं तो दोस्तों आप यहाँ से एक और बैट्समैन को ले सकते हैं सी विलियम्स, नहीं तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि एस बराड आप लोग के लिए डिफरेंशियल और ट्रंप प्लेयर रहेंगे तो इनको भी आप ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इंडिया टीम पहले बॉलिंग कराएगी, उस हिसाब से मैं यहाँ से टीम बना रहा हूँ। तो यहाँ से आप लोग के लिए वरुण चक्रवर्ती बेस्ट ऑप्शन रहेंगे और खास करके यहाँ पर नमीबिया के खिलाफ, क्योंकि यहाँ पर जो मतलब कह सकते हैं ना कि केवल एशियन प्लेयर मतलब रहते हैं जो स्पिनर को अच्छा खेल सकते हैं, तो भले ही दोस्तों इनका पिछले मैच में विकेट ना मिला हो, लेकिन आप लोग के लिए ट्रंप प्लेयर साबित हो सकते हैं इस मुकाबले के लिए, क्योंकि आपके अपोनेंट की टीम में बहुत ही कम चांस है कि ये रहेंगे। तो अगर इंडिया टीम पहले बॉलिंग कराएगी तो दोस्तों यहाँ पर मैं इंडिया के सभी बॉलर्स को लेकर चलूंगा। अब उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं अगर इंडिया टीम दोस्तों, आप सबसे पहले दोस्तों बात कर रहे हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के ऊपर। तो अगर इंडिया टीम दोस्तों यहाँ पर पहले बॉलिंग कराती है तो मैं आपको सिंपल यही बता दूं कि यहाँ पर नमीबिया का जो टीम है ज़्यादा मतलब डेढ़ सौ, एक सौ सत्तर, अस्सी का टारगेट तो नहीं देने पाएगी। तो दोस्तों ये दो, दोस्तों टारगेट देंगे सौ रन का टारगेट देंगे ज़्यादा से ज़्यादा, नहीं तो दोस्तों एक सौ दस, एक सौ बीस रन का ही। तो दोस्तों यहाँ पर बॉलर्स को फिर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन बनाऊंगा, यहाँ से मैं जसप्रीत बुमराह और यहाँ से मोहम्मद शमी को वाइस कैप्टन कैप्टन बना दूंगा। इनको मतलब कोई बॉलर को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करती है तो कैसी आपकी टीम कॉम्बिनेशन रहनी चाहिए स्मॉल लीग की।
तो दोस्तों चलिए हम लोग बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करेगी तो विराट कोहली आप लोग के लिए फिर मस्ट पिक रहेंगे, फिर आपको इनको लेना पड़ेगा। तो यहाँ से मैं लिया हूँ के राहुल, रोहित शर्मा और विराट कोहली, और यहाँ पर मैं जी मर्वी को ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि विराट कोहली के लेने के कारण दोस्तों मुझे यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा क्रेडिट को मेंटेन करने में प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ से मैं दोस्तों एस विराट को लिया हूँ जो कि अभी अच्छे फॉर्म में है। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करते हैं मैंने रविंद्र जडेजा, डी वैस को मैंने लिया। बॉलिंग सेक्शन से मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह और जेफ लाइलिंग और यहाँ से वरुण चक्रवर्ती को लिया हूँ। तो जेफ लाइलिंग की जगह पर आप यहाँ से स्कॉट्स को भी ले सकते हैं, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर जे जे स्मिथ को भी ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों इनका खेलने का चांस ज़्यादा है तो इसलिए मैं फिलहाल इन्हीं के साथ जा रहा हूँ। तो ये दोस्तों रहेगी मेरी मतलब टीम कॉम्बिनेशन अगर इंडिया टीम पहले मतलब बैटिंग करेगी तो। और विकेट कीपर में मैंने जेड ग्रीन को ही रखा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप जैसे विराट कोहली को लीजिएगा तो आपको बहुत ही ज़्यादा क्रेडिट मेंटेन करने में प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ से दोस्तों बात करें तो इन तीनों को तो लेना कंपलसरी है बैटिंग सेक्शन से अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करेगी, और रविंद्र जडेजा का तो दोस्तों ड्रॉप कर नहीं सकते हैं। और वहीं बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह इनको तो आपको लेना ही है। तो यहाँ से मैं रविचंद्र अश्विन को नहीं लेने पा रहा हूँ, इनकी जगह पर यहाँ से मैंने वरुण चक्रवर्ती को लिया है। तो अगर दोस्तों इंडिया टीम पहले बैटिंग कराई तो मैं के राहुल और रोहित शर्मा को कैप्टन वाइस कैप्टन पहले बैटिंग करेगी तो दोस्तों के राहुल और रोहित शर्मा को कैप्टन वाइस कैप्टन लेकर चलूंगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों सारी टीम की प्रीव्यू के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी मेरी पहली स्मॉल लीग की टीम की प्रीव्यू अगर इंडिया टीम पहले बॉलिंग कराती है तो। सबसे पहले यहाँ से मैंने सभी बॉलर्स को ले लिया इंडिया टीम की तरफ से ऑलराउंडर मिलाकर। आप चाहें तो यहाँ पर एक बॉलर को ड्रॉप करके, जैसे वरुण चक्रवर्ती को ड्रॉप करके यहाँ से सी विलियम्स को ले सकते हैं, नहीं तो दोस्तों ब्राड को, नहीं तो दोस्तों यहाँ से जे जे स्मिथ को ले सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि फाइनल टीम आपको Telegram पर ही मिलेगी। यहाँ पर मैं कोई एक एक या दो चेंजेस भी कर सकता हूँ टॉस के हिसाब से। और दोस्तों हो सके इंडिया टीम यहाँ पर ईशान किशन को भी खिला सकते हैं, नहीं तो दोस्तों शार्दुल ठाकुर और फिर भुवनेश्वर कुमार भी खेल सकते हैं। तो उस हिसाब से दोस्तों आपको फाइनल टीम Telegram पर मिलेगी। तो मैंने लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लीजिए। कैप्टन वाइस कैप्टन में दोस्तों जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी को बनाऊंगा अगर इंडिया टीम यहाँ से पहले बॉलिंग कराती है तो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों दूसरी टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। अगर इंडिया टीम बैटिंग करेगी तो, तो फिर आपको दोस्तों 150-70 का टारगेट फिर देखने को मिल जाएगा, 150 60 70 का। तो यहाँ से मैं दोस्तों के राहुल को कैप्टन बनाऊंगा, फिर रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन। आप यहाँ से विराट कोहली को भी कैप्टन बना सकते हैं अगर आप ग्रैंड लीग में जा रहे हैं तो सेम टीम के साथ। तो दोस्तों यहाँ से मैंने चार बैट्समैन को लिया और विकेट कीपर में जेड ग्रीन को लिया हूँ। और ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें डी वेस को मैंने लिया और यहाँ से रविंद्र जडेजा को। बॉलिंग सेक्शन से जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी और जेफ लैंगलिंग और वरुण चक्रवर्ती को। तो ये दोस्तों रहेगी मेरी दो स्मॉल लीग की टीम कॉम्बिनेशन। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि फाइनल टीम आपको Telegram पर मिलेगी बिल्कुल फ्री में, तो जल्द से जल्द दोस्तों ज्वाइन कर लिए Telegram चैनल। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों लाइक कर दीजिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर माई इलेवन सर्कल की टीम के बारे में। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं माई इलेवन सर्कल की टीम के बारे में। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी क्रेडिट को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी टीम बनाते समय। तो यहाँ से मैंने विकेट कीपर में जेड ग्रीन को लिया, आप यहाँ से ऋषभ पंत को भी ले सकते हैं, फिर भी आप लोग देख सकते हैं। सॉरी दोस्तों यहाँ पर मैंने सात प्लेयर पहले से ले चुका है, मतलब ले, ले चुके हैं। तो यहाँ से मैं जेड ग्रीन को ले रहा हूँ विकेट कीपर में। बैटिंग सेक्शन से मैंने के राहुल को लिया, यहाँ से रोहित शर्मा और यहाँ से विराट कोहली, तीन मैंने बैट्समैन को लिया, तीनों इंडिया के बैट्समैन को। और वहीं ऑलराउंडर सेक्शन से बात करते हैं, यहाँ से मैंने डी वेज को लिया, रविंद्र जडेजा और यहाँ से जी रेसमस को मैंने लिया और रविचंद्र अश्विन। तो जी रेसमस दोस्तों यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में है क्योंकि ये देश में बॉलिंग भी कर रहे हैं और दोस्तों बैटिंग भी मतलब फर्स्ट डाउन आ रहे हैं। और यहाँ से मैंने रविचंद्र अश्विन को लिया जो कि ऑलराउंडर सेक्शन से हैं।
और वहीं बॉलिंग सेक्शन से बात करें जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी और आल ट्रम्पल मैन को ले रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने दोस्तों यहाँ पर रविंद्र जडेजा, रविचंद्र अश्विन और इरासमस मतलब तीनों यहाँ पर मतलब बैट्स बैट्समैन को ले लिया और यहाँ से दोस्तों ऑलराउंडर को मैंने ले लिया तीनों और यहाँ से मैं विराट कोहली को लेने पा रहा हूँ, फिर भी मुझे क्रेडिट को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो इस एप्लीकेशन के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग हमारे लिंक से ज्वाइन कीजिएगा तो आपको बोनस मिल जाएगा। और बात कर लेते हैं दोस्तों अब यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन की। तो यहाँ पर मैं के राहुल कैप्टन लेकर चलूंगा, वाइस कैप्टन विराट कोहली को। तो ये दोस्तों बहुत ही शानदार एप्लीकेशन है, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको बिल्कुल भी क्रेडिट को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आप अपनी मनपसंद की भी टीम बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं टीम की प्रीव्यू के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी मेरी माई इलेवन सर्कल की टीम की प्रीव्यू। यहाँ से मैंने तीन बैट्समैन को लिया, तीनों इंडिया के बैट्समैन। ऑलराउंडर सेक्शन से बात कर रविचंद्रन अश्विन, डी और यहाँ से डेव वेस्ट को मैंने लिया और रविंद्र जडेजा और यहाँ से मतलब जी रासमस को मैंने लिया है। तो ये दोस्तों रहेगी मेरी यहाँ से मतलब माई इलेवन सर्कल की टीम। तीन मैंने बॉलर को लिया, captain K Rahul, vice captain Virat Kohli. अब बात कर लेते हैं दोस्तों फाइनल यहाँ पर ग्रैंड लीग की टीम्स के बारे में। तो ग्रैंड लीग की टीम में आप लोग के लिए सबसे पहले मैं बता दूँ कि विराट कोहली बेस्ट ऑप्शन रहेंगे और ये टीम मतलब इंडिया टीम पहले बैटिंग करेगी तो आप ले सकते हैं। यहाँ से मैं तीनों मतलब बैट्समैन को लिया हूँ दोस्तों जो कि टॉप के आएंगे पहले बैटिंग करने, और यहाँ से सी विलियम्स को मैंने लिया है जो कि हो सके इस मैच में पहले बैटिंग करने भी आ जाए। विकेट कीपर मैंने जेड ग्रीन को ही लिया। और वहीं बात करें ऑलराउंडर सेक्शन से तो दोस्तों यहाँ से मैं रविंद्र जडेजा, डी वेस्ट और जे जे स्मिथ को मैंने लिया है। और बॉलिंग सेक्शन से यहाँ से मोहम्मद शमी और दोस्तों जसप्रीत बुमराह और वरुण चक्रवर्ती मैंने वाइस कैप्टन रहेंगे और कैप्टन मेरे यहाँ से विराट कोहली। तो ये होगी दोस्तों हमारी ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर करके जाइएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। और ग्रैंड लीग की टीम मतलब इसके बाद दोस्तों आपको पता है कि ग्रैंड लीग वाली वीडियो मैं अपलोड करता हूँ सात आठ घंटे पहले, तो उसके लिए नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिए, जिससे आगे चल के आपको सारे अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।